कैपिटल मार्केट रेगुलेटर सेबी ने शेयर बाजार में लिस्टेड 100 सबसे बड़ी कंपनियों के लिए डिस्क्लोजर नियमों में बदलाव किया है। इन कंपनियों को मीडिया में अगर कोई खबर छपती है तो उसके 24 घंटे के अंदर उसकी पुष्टि करनी होगी, खंडन करना होगा या तो या कहना होगा कि खबर सही है या गलत है। ये नियम पहली अक्टूबर से लागू होंगे। इसके बाद अप्रैल 2024 तक देश की 250 कंपनियों को ये नियम मान्य होंगे। सर, इन नियमों से सेबी सुनिश्चित करना क्या चाहता है?
सेबी को यह महसूस हो रहा है और इस मनी सेंट्रल नियमित रूप से देखने वाले दर्शकों को पता होगा कि इन सेबी के इन कान इन नए नियमों पर हमने विस्तार से चर्चा की है बार बार और आपको बताया है कि निवेशकों के हित में और और शेयर बाजार की पारदर्शिता के लिए कितना ज़रूरी कदम है और सेबी की तरफ से काफ़ी सख्त प्रावधान किए गए। सेबी को यह डर है कि कंपनियों और कंपनियों के भीतर काम करने वाले वाले लोग तमाम ऐसी जानकारियों को परोक्ष रूप से, अप्रत्यक्ष रूप से बाजार में लीक करते हैं और उसके जरिए बाजार में कीमतें प्रभावित की जाती हैं। इसमें बहुत सारी जानकारियां तमाम चैनलों के जरिए, Social Media चैनल्स के जरिए आती हैं और तमाम जानकारियां व्यक्तिगत स्तर पर बाहर निकल कर आती हैं और इसे रोकने के लिए सेबी शायद अभी तक की सबसे सख्त कार्रवाई करने जा रहा है और सबसे सख्त कदम उठाने जा रहा है। ढाई सौ जो प्रमुख कंपनियां हैं उनके लिए शर्त लगाई गई है कि कोई भी सूचना उनके बारे में चल रही है। अब आप सोचिए शुभम की कंपनियों को कितना बड़ा मॉनिटरिंग तंत्र बनाना पड़ेगा जानने के लिए कि उनको कहाँ किस कौन सी सूचना उनके बारे में प्रसारित हो रही है। जो समाचार माध्यम है या जो स्थापित समाचार माध्यम है वो तो इसमें शामिल है। इसके अलावा बहुत सारे सोशल नेटवर्क्स भी हैं जहाँ पर कोई अगर सूचना प्रसारित हो रही है तो कंपनियों को उस बारे में ध्यान रखना पड़ेगा। और यह कहा गया है कि चौबीस बारह से, से चौबीस घंटे में इस उस सूचना का स्पष्टीकरण या तो वो सही है या गलत है इसके बारे में बताना होगा ताकि कीमतों पर असर ना पड़े। लेकिन इससे ज़्यादा और कठिन और सबसे कठिन शर्त इसमें यह है कि अगर कोई ऐसी सूचना किसी कंपनी की बोर्ड मीटिंग के हवाले से बाहर आती है, कंपनी की निदेशकों की बैठक चल रही है, कंपनी के अंदर कोई बड़ी एग्जीक्यूटिव मीटिंग चल रही, उसके हवाले से बाहर आती है, तो कंपनी को 30 मिनट के भीतर, केवल आधे घंटे के भीतर उसका स्पष्टीकरण जारी करना पड़ेगा और ये बताना पड़ेगा कि सही है या गलत है। यानी अब इसके बाद कंपनियों की बोर्ड मीटिंग में, में होने वाले फैसले और उनकी रिपोर्टिंग बाहर जब की जाएगी तो कंपनी को उसमें अपने आप को आगे आकर बताना पड़ेगा कि इसमें जानकारी सही है या नहीं। सेबी ने यह भी आ, सेबी ने यह भी कहा है कि आ, जो लिस्टेड कंपनियां हैं उन्हें ये भी बड़े बड़ा फैसला और निवेशकों के लिए हम के लिए जो आम निवेशक उनके लिए बड़ा फैसला है कि आ, कंपनी के जो का जो सीनियर मैनेजमेंट है, जो डायरेक्टर्स हैं, उनके फ्रॉड और डिफॉल्ट्स भी उन्हें घोषित करने पड़ेंगे। ऐसा नहीं कि कंपनी ही ने ही डिफॉल्ट किया या फ्रॉड हुआ। अगर सेने किसी सीनियर मैनेजमेंट ने कोई फ्रॉड किया है, कोई डिफॉल्ट किया है किसी दूसरी जगह, और उसके लिए एक प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म फॉर्मेट है जिस फॉर्मेट के तहत सारे निवेशकों को इस बात की सूचना देनी होगी कि अमुक व्यक्ति ने कंपनी के मैनेजमेंट में किसी तरह से डिफॉल्ट और फ्रॉड किया है और उन पर कोई पेनाल्टी लगाई गई, उन पर कोई जुर्माना लगाया गया, उनके खिलाफ कोई केस दर्ज हुआ है, ये जानकारी भी सार्वजनिक करनी होगी।